नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल स्टडी एडिक्टिड अकैड़ी में माइनेम इस उमेश और ये जो है हमारी जो मैराथॉन सीरीज है हमाचल देश जनल स्टेडिज की उसका ये पार्ट थर्टीन है और इससे पहले हम 12 पार्ट और 120 जो है वैल्योबल कोस्टिन जो है डिसकस कर चुके हैं एक डिटेट एनलाइसीज हम हरे कोस्टिन की जो है करते हैं और डिफरेंट टोपिक्स उसमें में रेकवर होते हैं इस्टरी, पॉलिटी, जेग्राफी, और इमाचल देश, प्रंट अफेर, इकनोमिक सर्वे, बजट और देखिए ये टेस सीरी आपको काफी ज़्यादा हेल्प करेगी अगर अगर अभी तक आपनी ये बारा लेक्चर नहीं देखे हैं पिछले तो आप पहले उनको देख लिए फिर उसके बाद आप आगेस को कंटिन्यू करें आज का पहला प्रसन आप अपनी स्क्रीन के सामनी जो है देख सकते हैं तो देखें इसमें आपसे पुछा गया है सेफ सिटी प्रजेक्ट अंडर दी निर्भया फंड प्रपोस्ट वी एंग्जेकुटिटिड इन विच ओफ फॉल्विंग डिश्टिक ऑफ हमाचत देश तो जो निर्भया जो निदी है इसके अंतरगत सुरक्षित सहर तो आप ध्यान इबना सेफ सिटी प्रजेक्ट जो कि निर्भया फंड के तयात है इसको एग्जेकुट करने की जो बात है यह की जारी है मंडी डिस्टिक में इसको एग्जेकुट किया जा रहा है बहुत ही मत्पूर्ण देखिए निर्भया निर्भया जो है नाम है 2012 में दिली जो है गैंग रेप केस हुआ वहां सी यह जो है नाम है जिसमें पूरे देश को जो हमारी लाकी रख और यह जो फंड है यह मिर्भया यह जो फंड है इसको 2013 के यूनिन बजट में जो है अनाउंस किया गया था तो इसके तहां जो है सेफ्टी और उनकी डिगनिटी को परजेक्ट गने से लेट जो परजेक्ट चलाया जाते हैं तो बहुत ही मत्मुन यह कुछन हो जाता है सेफ्टी प्रजेक्ट निर्भया फंड के तहर जो चलाया जा रहा है और मांचब इसमें मंडी डिष्टिक में इसको जो एक्जग्योट किया जा रहा है तो देखिए आप यह दा ट्रिब्यून का निउस आर्डिकल देख सकते हैं तो इसमें जो सेफिटी प्रोजेक्ट है इसको प्रजेक्ट किया गया तो एक्जग्योट निर्भया फंड तो इसमें इंशोर की जाएगी सेफ्टी अबुमेन इसके साथ साथ स्मार्ट सॉलीशन जो प्रवा करेंगी और देखिए इसमें ये परिकल्पना की गई है कि इसमें हम ड्वेल्मेट करेंगे इंप्लिमेंटेशन करेंगे और ओप्रेशन करेंगे CCTV बेस्ट सर्विलेंस सिस्टम फॉर मंडी और CCTV की फुल फॉर्म होती आपकी कॉंपक्ट कैमरा टेलिविजन और लेटेस्ट जो हैल्प गरेगा इन प्रोवाइडिंग असिस्टेंट फॉर मंड तो जो भी मैला हैं या लड़कियां हैं उनको इसमें साहिता प्रोवाइड की जाएगी इसके साथ जा साथ सीनियर सीटिजन से उनको भी इसमें कवर किया जाएगा किसी प्रकार की आपातकाली इंस्तित प्रोवाइड की जाएगी और देखिए बाकी अद्ड़ जो स्टेट जो रहती है इमांचर पर इसको छोड़के जो जो साथ सेंटर देगा और 40 वहां के सरकार देगी और दिल्ली में जो देखिए बहुत मुतमुन जानकारी है दिल्ली में जो सेफ सिटी जो प्रजेक्ट जो लाया जा रहा है ये सारा केंदर सरकार के द्वारा ही फंड किया जा रहा है अधिक जानकारी देखिए आप स्क्रीन पाउस करके जो है यहां पर भी पड़ सकते हैं और देखिए कुछ, कई बार examination में आप से पूछ लिया जाएगा निर्भ्या missile के बारे में, एक missile का नाम भी निर्भ्या रखा गया है, और निर्भ्या जो missile है, ये सब सोनी क्रूज मिसाइल है, पुड़ी से extra information आपके लिए, सब सोनी क्रूज मिसाइल है आपकी निर्भ्या, जबकि जो ढमोस है, वो सुपर सोनी क्रूज मिसाइल है, तो देखिए निर्भ्या फंड के बारे में, आप विकिपीडिया का एक आर्टिकल पड़ सकते हैं, तो देखिए निर्भ्या फंड जो इंडियन रुपीज 10 बिलियन डॉलर का है, ये जो कॉर्ड से आपने धेनना एक बिलियन सो प्रोड के परावर होता है, तो दस बिलियन जो एक जार प्रोड हो जाएंगे, इसको जो हमारे भारत की सरकार के दोरा जो जात तेरा के जो यूनिन बजट है, उसमें नाउस किया गया था, और देखिए बजट से लेटिड मैं आपको बता दूं थोड़ी है एक्स्टा जानकारी, हमारे जो सवविधान का जो अनुछेद 112 है, 112 जो नंबर जो आर्टिकल है, उसमें दिया गया आपका अनुछेद फाइनेशल स्टेट मैरी, यानि यह जो वर्ड जो बजट है, यह जो बजट नाम का यह जो शब्द है, यह मारे सवविधान में कहीं कहीं पर भी नहीं लिखा है, कहीं पर भी एडिफाइन नहीं है, और हमारे सवविधान के आर्टिकल 110, अनुछेद 110 में मनी बिल हमें देखने को मिलते हैं, तो देखी यह अनौस किया गया था, क्योंकि 2012 जो दिली गया गया था, उसने पूरे हमारे देश को हिला दिया था, और देखी इस फंड के ताएर, मिनिष्टि जो रहती है, बहुत सारी मिनिष्टि जो है, बोला गया है कि हम इस फंड की एप्लिकेशन करेंगे, इसका यू करेंगे, और इसमें जो है, वन स्टॉप सेंटर से भी शूरू किये जा रहे है, ताकि है, महिलाओं की स्कोर्ड की जासके, जो कि आपकी हिंसा किया, ग्रेलो हिंसा की जो है, छिकार है, थोड़े से देखे, मैंने ये पी आईबिक आर्टिकल भी डाला है इसमें, क्योंकि जो निर्बिया फंड है, ये बहुत ही मत्पून है, इसमें आपको ये पता होना चाहिए, कि ये जो निर्बिया जो जो स्कीम होती है, उसके तहत भी जो फंड जो होता है, वो नोन लेप से भल होता है, तो देखे, अगला प्रशन बहुत ही मत्पून प्रशन है, इस तरह अगे प्रशन पूछ लिए जाते हैं, अ टेबलियो ऑफ इंटरनेशनल कुलू दशरा वाज डिस्प्लेस इन रिपल तो देखे, आप देहनदा 2020 का जो हमने गंतरन दिवस बनाया, राजपत के जिसकी प्रेड होती है दिली में, तो इस दोरान जो है, मारे अंतराश्टी कुलू दस्वेरे की धांकी जो है, यहां को दिखाई गई थी, और देखे, कुलू के दशरा के बाद मैं आपको पहले बगवार रखनाठ जो हुआ हूं कि यह राजा जद स्वेरे समव् देख सकते हैं, तो इस ने लिटल तो देखिए अगला प्रशन आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं देखिए इसमें 2021 का करंड़ फेर मैंने उठाया हुआ है पर देखिए आपके ओप्षंस हैं तो देखिए आपके ओप्षंस हैं तो देखिए अपका नाम है आपका डलिता वकील ये देखिया आपने नाम जुरूर मेमोराइज कर लेने हैं क्योंकि ये बहुत ही मत्मून है ललिदा वकील जी को मिला है ये जो एक क्राफ्ट परसन है और इनके दोरा जो चमबा रुमाल के सब्परूरी का शुक्त की मिने बहुत है और इसके साथ 2022 में मिला था विध्याननद शरीक को तो ये दो नाम आपने जूरूर याद रखने विध्याननद शरीक तो ये दो नाम है ललिता बकील और विद्यानन्द शरीक इनको मिलाए 2022 का पदमश्री वार्ड इमार्चापदेश में और विद्यानन्द शरीक एक आपके आटिस्ट है और 2023 का अगर मैं बात करूँ अभी हाली में रिसेंटली जो है नेक राम शर्मा जो मंडी जीले से बिलॉंग करते हैं इनको जो और्गनिक जो फार्मिग है उसको प्रमोट करने के लिए अगरिकल्च के फिल्ड में जो है और 1904 से ये अवाड जो है मारे बारत में जो दिये जा रहे हैं तो जो आटिशन है करतार सिंग सोंखले इनके द्वारा मिनी एंचर मिनी एंचर होता है चोटे स्केल के और चोटी जो है इनके द्वारा जो है इसके साथ आपको पतावना चाहिए कि 2020 में ही आपके इमार्चापदेश से संस्क्रिट के अभीराज रिजिंदर मिश्रा इनको भी पदम श्री मिला है 2020 में प्रमोशन ऑप संस्क्रिट लेंग्वेज के लिए और एक बात आपने ध्यान में रखनी है इमार्चापदेश से अभी तक किसी भी पर्षन को भार्त रतन नहीं मिला है तो इस तरह की प्रश्री पर्षन पुछ ली जाते हैं अगला प्रशन आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सेते हैं बहुत ही मत्कुन प्रशन इसमें आप से पुछा गया है तो क्या ये अड्वर्टेशन जेंसी थी न्यूजपेपर, टूरिश लॉजज ये बिटिश गौर्न लॉजज़ तो आपको ये पता हैं चीए ये उस दोरान जो है समाचार पत्र थे लोकल न्यूजपेपर थे ये बिटिश राज के दोरान आपने ध्याने ना हिमालियन अ लॉज़ इन शिमला तो शिमला में वाइस रिगल जो लॉज़ है इसको बनाने का विचार किस अंग्रेज के मन में आया था तो देखिए इसको बनाने का विचार है ये लॉड लिटन के मन में जो है आया था और देखिए ये जो वाइस रिगल जो लॉज़ है इसका निर्म सूरख़ आठाश sensational उसके जो अइसके जो आठेट झ töैंडे रिविं त्यृट्र!!" लूद उसके जो हे अधिफ्यालेवने और, आपको यहन भी पता आप चींए कि यह जोई जो दो झार आप यो छीनào कॉन्फरेंस हुई थी बहुत ही मत्मुन जो 1945 की जो सिमिला जो कॉन्फरेंस थी वह भी वाइस रीगल लॉज में हुई थी और यहां पर भारत के बंटवारे का नियन नहीं लिया गया था तो बहुत ही मत्मुन और वह बहुत ही मत्मुन बुक है यह माचल्प्रेख क्षेक्ट्र और भासा नामक उसके रचयता कौन है इसके लेकर कौन है तो देखिए इसका राइट अंसर हो जाएगा बी, Dr. YS Pramara जो है लेखक है आपके三모 प्रदेश ऐरियन लेंगश बहुत ही मतकुन बीर के डॉक्टर वाइयस प्रदेश के बारे में आप सबने सुना होगा इनको जो है स्ट्राज प्र में तो भी कहा जाता है इनका जल्म 4 चुट अदर्स 1906 को जो है तो चन हलाग जो विलेज है सिमोर डिस्टिक में और ये राजपूत फैमली में इनका जो है जनम हुआ था और जो क्रिस्टियन जो कॉलेज है लाहॉर में वहां पर ये पड़े थे और बाद में उनिशो चुटारीस में लखनू का जो विश्व इदाले है लखनू की जो इनवस्टि है यहां से इनको जो पी एच्टी की डिग्री मिली थी और एक भहुत ही मतून जानकारी में आपको बता दूँ 1946 में जो महारी सविधान सभा बनी थी महारी कंश्चन्ट सैंबली बनी थी जिसकी पहली मिटंग पहली मेटिंग जिसकी जो है 9 December 1940 को हुई थी यह भी आप ध्यानका सभीदान सभा की पहली जो मेटिंग है पहली जो सभा है इसकी पहली बैठक जो 9 December 1940 को हुई थी तो इसमें यह डॉक्टर वाइस परमार जी के द्वारा जो है माचब देश को रिप्रेजेंटर किया था तो देखे पहली बार जो है यह शुन सिंग परमार जी जो है माचब देश के जो है मुख्य मंतरी आठ मार्च 1901 से 30 अक्तूबर 1956 तत बने उसके बाद 1 November 1956 को परमार को जो है अपने मुख्य मंतरी के पद से जो है उतना पड़ा क्योंकि उस दौरान जो है माचब देश को एक यूटी के अंदर साशीर प्रदेश जो है बना दिया गया था और लेफ्टनेट गुवर्नर के अंदर जो है रत दिया गया था इसके बाद Y.S. परमार जी दुबारा जो है एक जुलाई 1963 को दुबारा मुख्य मंतरी बनते हैं और 28 जन्वरी निच्वार जो है मुख्य मंतरी रहते हैं हिमाचब देश एरिया और लेंगोज जो है यह बहुत ही मतमून जो है बुक है पहले जो मुख्य मंतरी थे हिमाच परमार जी को दारा लेकि गई है अगला परशन लेकिंगे किसी एक्जामिशन दुबारा रपीट किया जा सकता है वीच इंडर्स्टिल एरिया आफ इस टेट इस फर्स्ट तो यूज ग्रीन फ्यूल तो हिमाचब देश का कौन सा अध्यकिक शेतर है जहां पर राज्य का प जो है शेतर बन चुका है अध्यकि शेतर बन चुका है माचरपदेश का जाबर ग्रीन फ्यूल या हर्थ उर्जा सबसे पहले प्रियोग होई है अगला परशन में देखिए मैं पहले ही प्रीविस लेक्शन में डिस्कस कर चुका हूँ वीच ऑप फॉल्य कॉमिनेशन इस क इन तर्म्स ऑफ गौर्मेंट शिप ब्रीटिंग फार्म इन हमाचरपदेश में निविल्ट में से कौन सा स्यों जंग में हमाचरपदेश में सरकारी भेड़परजन फार्म के संदब में सही है तो यह जोड़े दिए गहें यह चार प्लेसिस के नाम है तो राइट अंसर व अगला प्रशन तो देखिए स्पिती नशल के घोडों की परजाती को सरक्षित रखने के उलेशय से हिमाचर पदेश सरकार ने किस स्थान पर घोड़ा प्रजनन प्रशेक्त्र स्थापित किया है तो होर्स प्रेडिंग फार्म हिमाचर पदेश में कहा है सिंपली मैं बात करूँ तो देखिए लरी लाहोलें स्पिती में है तो लरी लाहोड नयस स्पिती में हौर्स बेडिंग फार्म आपको देखने को मिलेगा जो कि जहांपर पर जो इस पिती बिड़ ढूर्स्फेक की जाती है अगला प्रशन देखिए राष्टी उस तर शिक्षा ब्यान से लिटा आप से पुछा गया है रूशा से लिटेटिस में फंडिंग पैटर आपने बताना है वे किस तरह से पैसा खर्च होगा मारी मार्च अपदेश में तो देखिए जनरल कैटेग्रिस जो स्टेट्स हैं जा जो है इंप्लिमेंट होती है तो राइट अंसर आपका जो है ए आपको जो देखने को मिल जाएगा 90-10 होगा यानि कि अगर रूसा में 100 पे अगर खर्च हो रहे हैं तो नब्बेर पे जो है केंदर सरकार दे रही है और सिर्फ और सिर्फ दसर पे जो इसमें जो है मारे 8 बजए आपको जो है रोज मिल जाती है तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इस मेराथोन सीरीज को कंटिन्यू रखूं तो आप मारे चैनल को जाल जादा लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहे है कोई व्याब की क्योरी है अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप कम 15 अधर्स थैंक्स थैंक्स वेरे मुच पर लिसनिंग जैंग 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 जैंग